फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी चैनल टेकन अधर इंफो में बहुत बहुत स्वागत है फ्रेंड्स कुछ दिन पहले मैंने एक ऐसे वीडियो बनाया जहां पर मैंने बताया है कि अगर आप लोग Find My Device में जाकर अपने मुबाईल को लग कर देते हो तो उसको कैसे अनलग करेंगे तो उसका फुल प्रोसेस मैंने एक दुसरे वीडियो पर बताया था तो उस वीडियो के नीचे मुझे बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे क्वेशन भी किये थे देखने मुझे पूचा कि अगर हम Find My Device में जाकर जिससे पसवार्ड से मुबाईल को लग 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 था अगर वह पसवार्ड हम बुल जाए तो उसको हम कैसे रिकवर करें तो आज मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि हम इस पसवार्ड को कैसे रिकवर करेंगे और अपने फोन को दुबारा कैसे अनलग कर सकते हैं जोस्तों ही बिल्कुल आसान है याई अगर अगर अपने मुबाईल को फाइड माई डिवाईज में जाकर लग करते हैं तो इसको अनलग करना ऐसा ही है जैसे कि अपने मुबाईल को स्क्रीन लग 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 करेंगे ऐसा ही है यानि अब अपने मुबाइल को स्क्रीन लग करते हैं जिस पस्वार्ट से अपने मुबाइल को लग लगाएंगे उसी पस्वार्ट से अपने मुबाइल को अनलग भी करना पड़ता है क्योंकि switch up करने से पहले आपके mobile पर कोई काम नहीं करेगा लेकिन अगर आप अपने password को बुल जाए जिस password से अपने mobile को find my device में जाकर लग लगाया था अगर वो password आप बुल जाए तो उसको आनलग करने के लिए आप लोगों को mobile अपने mobile को hard reset मरना पड़ेगा और आप अपने mobile को hard reset माने के लिए सबसे पहले अपने mobile को switch off करना पड़ेगा जब अपने mobile को switch off कर लेंगे तो आपने mobile की जो power button है जिस पर आप press करके अपने mobile को switch off करते हैं उस पर और बलियम की जो down button है उस पर एक साथ press करके कुछ time के लिए आप लोगों को की जो down button है ना उस पर आप प्रेस करेंगे तो यह option आपके नीचे आएगा तो यहाँ नीचे आप लोगों को एक option दिखाई देगी wipe data factory reset करके तो इस पर आकर आप लोगों को आपके power button पर click करना है तो फिर आप लोगों के सामने उस तरह का एक option तो यहाँ पर आपको reward system ना उपर click करके अपने mobile को reset करना है तो उसी तरह आप अपने mobile को tick कर सकते हैं यहनि अगर आप अपने mobile के password जो लगाया था अगर वो बुल जाए तो उसी तरह reset मारके आप अपने mobile को tick कर सकते हैं फिर अगर यह वीडियो पसंद आए लाइक करें शायर करें और मेरे चैनल को subscribe करना ना बूलें